Ram Ram, जय हिंद। तो अभी Lakshadweep और Maldives को लेके कांड हुआ है, मतलब तुम लोगों ने देखा ही होगा, हर जगह न्यूज़ पे है। तो क्या चीज़ें हैं उनमें, किस वजह से इसको ज़्यादा अहमियत दी जा रही है? देखो, जो Maldives है उसकी नेटवर्थ तो जीडीपी तो उतनी ज़्यादा नहीं है, और दूसरी बात यह है कि उसकी लोकेशन भी कुछ ऐसी नहीं है खास कि मतलब बहुत ज़्यादा ग्रो कर पाएगा। लेकिन टूरिज़्म के हिसाब से वो मतलब एक जो बकेट लिस्ट होती, मतलब हर कोई जानना चाहता था कि Maldives जाके एक ट्रिप मार के आए, क्योंकि वहाँ के बारे में एक्टर्स को देखोगे, किसी को भी देखोगे, फ़ोटो डालते रहते थे टाइम टाइम पे। और जो विजिटर्स हैं, मतलब कि खासकर 2023 की अगर बात करोगे तो सबसे ज़्यादा जो लोग गए हैं वहाँ पे Maldives में वो इंडियन थे। तो अब कितना बड़ा घाटा हुआ है Maldives का सिर्फ एक बयान से, एक ट्वीट से, उसके बारे में जानेंगे। लेकिन पहले कुछ चीज़ें तुम्हें बताते हैं कि Maldives के साथ हम लोगों को मतलब हर चीज़ की मदद करते हैं हम लोग Maldives की हर चीज़ की, मेडिकल फैसिलिटी से लेके आम आर्मी की, मतलब हर तरीके से सहायता करते हैं, फिर भी ये हरामखोरी करता है। सबसे पहले हम ऑपरेशन कैक्टस की बात बताते हैं तुम्हें। देखो डिटेल में इस ऑपरेशन के बारे में फिर कभी चर्चा करेंगे, अभी के लिए ब्रीफ में बताते हैं। 1988 में इनका तख्ता पलट होने वाला था, तो उनके बाद जो प्रेसिडेंट है उन्होंने कांटेक्ट किया कि हमें मदद चाहिए आपकी, ठीक है। तो यहाँ से इंडियन आर्मी पहुंची और 1600 लगभग पैराट्रूपर थे, जिसकी मतलब अध्यक्षता जो कहे या मेन थे जो वो थे सुभाष जी जोशी, तो वो लोग गए थे वहाँ पे, तो उनका तख्ता पलट बचा लिया था। पहली चीज़ ये। दूसरा, अभी भारतीय सेना, तुम लोगों ने सुना होगा कि म्यूजू ने, म्यूजू तो नाम अजीब है, म्यूजू ने कहा है कि आ, मतलब विदेश, अपने विदेश मंत्री एस जयशंकर से कहा था कि अपने जो सैनिक इनको वापस अपने पास बुला लो, अब हमें ज़रूरत नहीं है। जबकि वो लोग करने क्या गए थे, 75 सैनिक गए थे, ठीक है। भारत ने 2 हेलीकॉप्टर दिए थे इनको, एक डोनियर एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट दिया था, किस लिए कि जो भी मेडिकल फैसिलिटीज़ है उनको प्रोवाइड करने के लिए, और समुद्र में जितना भी तुम्हारा मतलब एक तरीके से मतलब सर्च ऑपरेशन जो चलते हैं उनकी मदद के लिए, और बेसिकली सर्विलांस के लिए, ठीक है। तो इसलिए भेजे गए थे। और 75 ये जो भेजे गए थे वो भेजे गए थे सिखाने के लिए कि विमान चलाने कैसे, कैसे हम मदद पहुंचानी है। लेकिन उनको बर्दाश्त ना हुआ तो म्यूजियम ने कह दिया कि भैया मतलब क्या है, इसको वापस बुला लो। और ये क्यों? क्योंकि म्यूजियम जो है वो थोड़ा सा चाइना से ले रहे हैं हिसाब किताब, इस वजह से है उनका। अच्छा, अब बात करते हैं वो जो कांड हुआ है कि मोदी जी एक दिन समुद्र के किनारे टहल के आए, <laughs> उसके बाद कांड हो गया अजीब से। होता क्या है कि मोदी जी Lakshadweep गए थे, उसके पहले उन्होंने 2020 में एक बात बोली थी कि Lakshadweep को अपने जो हम लोग आइसलैंड हैं इनको क्यों नहीं हम लोग ग्रो करते इतना कि टूरिज्म यहाँ पे बढ़े, ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने वहीं पे 1156 करोड़ की एक मतलब परियोजना दी थी बहुत सारी, जिसमें कि एक मेन थी कनेक्टिविटी की, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेट की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत स्लो इंटरनेट है। तो क्या किया गया, कोच्चि से Lakshadweep में एक आइसलैंड सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर बिछाई गई उसके लिए, नेट कनेक्टिविटी के लिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, एक जो ट्वीट था जो मेन जिस पे फोकस किया गया, जिसके बाद से पूरा भारत एक हो गया, बैंड बजा दी Maldives की। क्या था, क्या जोकर है ये, एक Maldives की मंत्री हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया था, वाटा क्लोन। बस उसके बाद से वो ट्वीट जैसे ही वायरल हुआ, उसके बाद से एक दो मंत्री ने और ट्वीट किए थे, उसको तो किसी ने ज़्यादा ध्यान भी नहीं दिया। इनका जो ट्वीट था वो लोगों के दिल में लगा और उसके बाद उनकी बच गई बैंड। उसके बाद हैशटैग चलने लगे, हैशटैग Boycott maldives और एक्सप्लोर Indian islands. और इसको जब ये ट्वीट हुए तो इनको, इनके बारे में जो इंडियन के, इंडिया के एक्टर्स हैं या जो भी बाहर जाते थे टूरिज्म के लिए, उन्होंने भी बोल दिया कि अपने खुद के आइलैंड इतने अच्छे हैं इंडिया भारत के, तो हम लोग बाहर क्यों जाते हैं। सही बात थी। तो इसको फिर होने के बाद फिर वो जो घमासान मचा है उसके बाद हुआ ये, तीन मंत्री बर्खास्त कर दिए गए तुरंत, जिन्होंने अभद्र टिप्पणी की थी मोदी जी के खिलाफ। और दस हज़ार होटल की जो बुकिंग थी वो कैंसिल हो गई वहाँ पे, मतलब भारतीय जो जाने वाले थे उन्होंने कैंसिल करा दी। ढाई हज़ार से फ़्लाइट टिकट कैंसिल कर दी गई Maldives के लिए जो थी। उसके बाद क्या हुआ, बीस फरवरी तक, अभी उसके बाद Lakshadweep का टूरिज़्म इतना बढ़ गया कि पंद्रह से बीस फरवरी तक कोई भी फ़्लाइट की टिकट अवेलेबल नहीं है, कोई भी फ़्लाइट की टिकट नहीं, सब बुक हो चुकी है। समझो बात को, मतलब ये डायरेक्ट मोदी जी ने नहीं कहा था कि, कि Maldives जाना छोड़ दो तुम अपने, उन्होंने बस अपने यहाँ को प्रमोट किया था, उसमें कोई बुराई नहीं है। अगर आप अपनी ज़मीन पे कुछ चीज़ें बना रहे हो उसको प्रमोट करो, उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन वो सामने वाले को गलत तरीके से लगा तो इसमें, उसमें भी उन्हीं का नुकसान हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये थी कि दो लाख लोगों का विजिट था, मतलब दो हज़ार तेईस में दो लाख से ऊपर लोग Maldives गए थे वैकेशन के लिए, और दो हज़ार चौबीस में कहा ही जा रहा था ये नंबर हो सकता है डबल भी हो सकता था, लेकिन मोदी जी ने जैसे ही एक वॉक की, बढ़िया फोटो शूट कराया, ख़त्म काम। उसके बाद टाटा साहब अपने आगे आगे, रतन टाटा साहब, वो तो मतलब जितने भी भारत में अच्छे काम जब होने वाले होते हैं उसमें सबसे पहले वही खड़े रहते हैं। उन्होंने भी ऐलान कर दिया कि दो ताज होटल भैया बना रहे हैं वहाँ पे, रिसोर्ट के साथ सौ होटल के कमरे होंगे वहाँ पे, तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी हो रहा है, ठीक है। नेट की कनेक्टिविटी आई चुकी है, मतलब वो ऑप्टिकल फाइबर लगभग लगभग बिछ चुकी है और वो काम चालू हो गया है, तो स्लो इंटरनेट की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है। अच्छा, इसमें Lakshadweep के आसपास भी बहुत सारे आइसलैंड हैं जिनके ऊपर अभी मतलब काम होना है, मतलब टूरिज्म के लायक उसको बनाना है, बहुत सारी चीज़ें करनी होती है। ये कई सारे हैं, जैसे कदमत हो गया, पिट्टी हो गया, अगाती हो गया, ये बहुत सारे जो हैं आइसलैंड वहाँ पे मौजूद हैं। तो अब इनका क्या हो रहा है, इनमें इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत चाहिए। देखो क्या होता है कि हम लोगों को अगर आ, मतलब टूरिस्ट स्पॉट बनाने हैं अपने यहाँ के, मतलब ऐसा कि बाहर से आके लोग रुके, तो उनको वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी भी देनी पड़ेगी। जैसे कि अच्छे रिसोर्ट होने चाहिए, बहुत साफ़ सुथरे रिसोर्ट होने चाहिए, होटल साफ़ सुथरे होने चाहिए। उसके बाद वहाँ का अगर वो घूमने का कुछ प्लान बना रहा है तो वहाँ के लिए ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होना चाहिए, उनकी कनेक्टिविटी नेट की अच्छी होनी चाहिए, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो सब में काम चल रहा है और यकीन मानो आगे आने वाले दस साल में बाहर से बहुत सारे विजिटर्स सिर्फ ये अब अयोध्या, काशी यही घूमने नहीं आएंगे, आइसलैंड की तरफ भी शिफ्ट होंगे, ये पक्का है। Ram Ram, जय हिंद।